नमस्कार दोस्तों, आपके माता पिता, गुरुदेव, भगवान और इष्ट देव सभी को मेरा प्रणाम। आज मैं आपको बताऊंगी फाल्गुन महीने की ढूंढ पूजा के बारे में। सदियों से हमारे देश में एक परंपरा है ढूंढ पूजा। पुत्र रत्न की प्राप्ति के पहले साल जो होली आती है, उस अवसर पर ढूंढ पूजा करने की परंपरा है। आज इस वीडियो में ढूंढ पूजा के बारे में संपूर्ण जानकारी शेयर करने जा रहे हैं। दोस्तों, काफ़ी कम लोग जानते हैं कि ढूंढ पूजन क्या होती है। आज हमारे देश में धीरे धीरे सारी प्राचीन परंपराएं लुप्त होती जा रही हैं। मेरी आपसे प्रार्थना है कि इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे हमारी परंपराओं के बारे में इस पीढ़ी को पता चले और हमारी परंपराओं को जीवित रखने में हमारी मदद हो सके। इससे पहले अगर आपने मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। चलिए जानते हैं क्या है ढूंढ पूजा और इस अवसर पर क्या करते हैं ढूंढ पूजा। फाल्गुन महीने की शुक्ल पक्ष की एकादशी के दिन की जाती है जब बच्चे का जन्म होता है। उसके बाद जो होली का त्योहार आता है उस वर्ष ढूंढ पूजा की जाती है। पहले बेटों के जन्म पर ही ढूंढ पूजा की जाती थी, पर अब बेटियों का मान बढ़ाने के लिए भी ढूंढ पूजा की जाती है। एक वर्ष तक के नवजात शिशु का dhund pujan किया जाता है। ये एक सामाजिक परंपरा है जिसको होली से चार दिन पहले किया जाता है। कुछ लोग होली के दिन भी ढूंढ पूजा करते हैं। इसमें बच्चे को गोद में लेकर होली माता की परिक्रमा लगाई जाती है, जिससे वो सारी बुरी नजरों से बचा रहे। इस प्रथा के अनुसार जब तक बच्चे का dhund pujan नहीं किया जाता तब तक उसे न तो सफेद कपड़े पहनाए जाते हैं और न ही माथे पर सीधा तिलक किया जाता है। ढूंढ पूजन से पहले तक बच्चे के माथे पर तिरछा तिलक करना चाहिए। पहली बार ढूंढ पूजन करने पर बच्चे को सफेद कपड़े पहनाकर सीधा तिलक करते हैं। ढूंढ का सामान माता के पीहर से या बुआ के घर से आता है। ढूंढ के सामान में माता का पीला ओढ़ना, खेल खिलौने, बताशे, फल, मिठाई, सगुन के पैसे और बच्चे के कपड़े आते हैं। ढूंढ पूजन के समय सारे परिवार इकट्ठा होता है और बच्चे की माता पीला ओढ़ना ओढ़ती हैं और बच्चे को भी नए कपड़े पहनाए जाते हैं। इसके बाद माता अपने बच्चे को गोद में लेकर चौकी पर बैठती हैं। फिर एक सेर सिंघाड़े और बताशे की ढेरी बना ली जाती हैं और फिर माँ के द्वारा रोली चावल चढ़ाकर जल का छींटा दिया जाता है। कुछ पैसे रखकर वो पैसे सास को दिए जाते हैं और उनका आशीर्वाद लिया जाता है। माँ और बच्चे को उनके परिवार के सभी सदस्य उपहार देकर उनके सुखद भविष्य की कामना करते हैं। इसके साथ ही गीत भी गाए जाते हैं और बच्चे की बुरी नज़र भी उतारी जाती है। तो ये थी dhund pujan की एक छोटी सी जानकारी। इस पर्व को राजस्थान में मुख्य रूप से मनाया जाता है और अगर आप किसी और राज्य से हैं और वहाँ भी यह प्रथा है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए, जिससे आगे आने वाले सभी वीडियो आप देख पाएंगे। धन्यवाद।